kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।
एक ओर जहां इजरायल और हमास के बीच भयानक जंग जारी है, तो वहीं दूसरी तरफ पड़ोसी देश पाकिस्तान की ओर से भी भारत को उकसाने वाले काम को अंजाम दिया जा रहा है। मंगलवार की रात पाकिस्तान ने जम्मू में स्थित आरएस पुरा के इंटरनेशनल बॉर्डर पर सीज फायर का उल्लंघन किया है। अभी तक मिली जानकारी के अनुसार पाकिस्तान की ओर से अचानक की गई गोलीबारी से सीमा सुरक्षा बल के दो जवान जख्मी हो गए हैं। पाकिस्तान की ओर से मंगलवार को रात दस बजकर बीस मिनट पर सीजफायर का उल्लंघन किया गया और साथ ही भारतीय जवानों पर फायरिंग की गई। इस फायरिंग में बीएसएफ के दो जवान जख्मी हो गए हैं, जिसके बाद से उन्हें जल्द ही अस्पताल में इलाज के लिए भेजा गया। इस घटना के बाद भारतीय जवानों ने भी जवाबी कार्रवाई शुरू की है। भारत के सैनिकों ने पाकिस्तानी पोस्ट इकबाल और खन्नौर की ओर गोलीबारी की है। सीजफायर के उल्लंघन की यह घटना इंटरनेशनल बॉर्डर के विक्रम बीओपी के करीब हुई है। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के दो जवान इलेक्ट्रिकल लाइट का काम करवा रहे थे। ये इलाका बॉर्डर से करीब 60 मीटर दूरी पर था और बॉर्डर आउटपोस्ट विक्रम से तकरीबन 1500 मीटर की दूरी पर। इसी दौरान पाकिस्तान की ओर से फायरिंग शुरू कर दी गई, जिसमें जवान घायल हो गए। दोनों देशों के बीच सीजफायर को लेकर समझौते के बावजूद पाकिस्तान की ओर से इससे पहले भी कई बार सीमा पर सीजफायर का उल्लंघन किया गया है। जानकारों की माने तो पाकिस्तान जम्मू कश्मीर में आतंकवादियों को घुसपैठ कराने के लिए ऐसी हरकतें करता रहता है। इसके साथ ही ये तरकीबें अपनाकर पाकिस्तान की ओर से हथियारों और नशीले पदार्थों की तस्करी को भी बढ़ावा दिया जा रहा है। पाकिस्तान की सेना और आईएसआई की सरपरस्ती में आतंकी और तस्कर अक्सर भारत में घुसपैठ की कोशिशें करते रहते हैं।
kelanchal times, हर खबर पर हमारी नजर।